ऐसे शब्द जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम न्याय का विलोम शब्द के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें ताकि न्याय का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि न्याय का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, न्याय का विलोम शब्द अन्याय होता है। न्याय का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, न्याय का मतलब होता है इंसाफ करना। जैसे वर्तमान में जो कोई गुनाह कर देता है उसे पुलिस पकड़ कर ले जाती है और फिर उसे कोर्ट में पेश किया जाता है। वहां पर जज होता है और वह फैसला करता है कि इसने गुनाह किया है कि नहीं, और इस तरह से कोर्ट के जज एक तरह का न्याय करते हैं। जैसे विक्रमादित्य का नाम सुना होगा, ये वही राजा थे जो हमेशा न्याय करते थे। अन्याय का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। अन्याय का मतलब होता है सही इंसाफ न करना। जैसे कि अदालत या कोर्ट में सही तरह का न्याय नहीं होता है तो यह एक तरह का अन्याय होता है। जैसे अगर आपने किसी तरह का कोई गलत काम नहीं किया है फिर भी आपको अदालत में गलत ठहरा दिया जाता है और सज़ा सुना दी जाती है तो यह एक तरह का अन्याय होता है। इस तरह से न्याय का विलोम शब्द अन्याय होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।